उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जनपद के ऊपरकोट नगर कोतवाली के मुंशियाने में 8 दिसंबर की दोपहर में दरोगा की सरकारी पिस्टल से जिस महिला को गोली लगी थी, गुरुवार को उसकी इलाज के दौरान मौत हो गई। घायल इशरत निगार को अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज में उपचार के लिए भर्ती कराया गया था। घटना के पाँच दिन बाद बावन वर्षीय इशरत ने दम तोड़ दिया। वहीं गैर इरादतन हत्या का आरोपी दरोगा मनोज कुमार शर्मा अभी तक फरार चल रहा है। अलीगढ़ के एसएसपी कलानिधि नैथानी ने बताया कि ऊपरकोट नगर कोतवाली में 8 दिसंबर को दरोगा मनोज कुमार के पिस्टल से चली गोली जिस महिला को लगी थी उसकी दुखद मृत्यु हो गई है। इस मामले में डॉक्टरों के पैनल से मृतका का पोस्टमार्टम कराया गया। वहीं आरोपी दरोगा मनोज कुमार शर्मा के खिलाफ 307 का मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है और उस पर बीस हजार रुपए का इनाम भी घोषित कर दिया गया है।
उपरोक्त महिला की पाँच दिवस इलाज के बाद मृत्यु हो गई है। इस दुखद सूचना पर समस्त पुलिस परिवार इस परिवार के साथ खड़ा है और संवेदना प्रकट करता है। वहीं दूसरी ओर जो लापरवाह दरोगा था उसके विरुद्ध परिवार के द्वारा अंतर्गत आईपीसी 307 मुकदमा दर्ज कराया गया था और माननीय न्यायालय द्वारा उसके विरुद्ध गैर जमानती वारंट एनबीडब्ल्यू जारी किए गए हैं। उसके फरारी के दृष्टिगत उस पर बीस हज़ार रुपये का इनाम भी रखा गया है और साथ में जो मुंशी था उसको न्यायिक अभिरक्षा में भेजा गया है। इस संबंध में पूरे विधिवत समस्त कार्रवाइयाँ करते हुए पैनल आदि के द्वारा पोस्टमार्टम की प्रक्रिया अपनाते हुए निष्पक्ष विवेचना आदि के निर्देश दे दिए गए हैं तथा जो हमारी टीम है, पुलिस की टीम है, वो लगातार उपरोक्त दरोगा की धरपकड़ के लिए प्रयासरत है।
गौरतलब है कि इस पूरी घटना का CCTV फुटेज भी सोशल मीडिया पर VIRAL है, जिसमें दिख रहा है कि मृतक महिला इशरत अपने बेटे के साथ पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए कोतवाली पहुँची थी। वो वहाँ खड़ी थी, तभी एक मुंशी आता है और दरोगा शर्मा को सरकारी पिस्टल देता है। इसी दौरान जैसे ही दरोगा शर्मा उसे लोड करके चेक करता है तो गोली चल जाती है और वो इशरत के सिर में लगती है। इशरत मौके पर ही गिर जाती है। इस मामले में मृतका के बेटे का आरोप है कि दरोगा ने गलती से नहीं बल्कि जानबूझकर गोली चलाई थी, क्योंकि उन्होंने अपने काम के लिए दबाव डाला था। फिलहाल पिस्टल देने वाली मुंशी को गिरफ्तार कर कर जेल भेज दिया गया है और आरोपी दरोगा की तलाश जारी है।